उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है बूशन जूलर्स अन्मोल रिष्टों के लिए गोला में 189 लोगों को दी गई कोरोना वैक्सीन की डोस जिला चमबा के भटियात क्षेत्र के गाउं गोला में 189 लोगों को आयरुवेदिक हॉस्पिटल गोला में कोरोना मुक्त वैक्सीन की डोस दी गई स्थानिय लोगों ने कोरोना वैक्सीन लगवाने के लिए बढ़ चड़ कर हिसा ली लिया बताते चलें की कोरोना टीका करन अभियान प्रदेश व्यापी अभियान के तहट जिला चमबा में भी 11 से 14 अप्रेल तक टीका उत्सव का आयोजन किया जा रहा है इसके तहट 45 वर्ष की आयो से अधिक उम्र के सभी लोगों को कोरोना का टीका लगाया जाएगा यह जानकारी वीमो समोट डॉक्टर सतीश फौतेदार ने दी है उन्होंने टीका करन के चरन में 45 वर्ष की आयो के सभी लाभार्थियों से आगरह करते हुए कहा कि कोविड-19 वैक्सिनेशन करवा कर खुद वो अपने परिवार को सुरक्षित बनाए बीमो समोट डॉक्टर सतीश फौतेदार के अनुसार कोरोना संकर्मन का खत्रा अभी टला नहीं है ऐसे में जब वैक्सिन उपलब्द है तो लोगों को इसका समय रहते पूरा फाइदा उठाना चाहिए उन्होंने बताया कि 11 से 14 अप्रेल को प्रदेश भर में टीका उत्सब मनाया जा रहा है इस दरान खंड समोट के तहत उप स्वास्थे केंद्रों में विभिन विभिन स्थानों पर टीका करन शिविरों का आयोजन किया जाएगा उन्होंने 45 वर्ष की आयों से अधिक लोगों से अनिरोध किया है कि वे जल्द से जल्द चेनित स्वास्थे संस्थानों में जाकर कोरोना टीका करन करवाएं उन्होंने बताया कि टीका करन उत्सब के साथ ही जिले में कोरोना टेस्टिंग को भी बढ़ाया जा रहा है उन्होंने लोगों से अहवान किया है कि घर से बाहर निकलते समय मास्क पहने और COVID-19 नियोमों का पालन करें उन्होंने लोगों से सरकार वप्रशासन की ओर से कुरोना संकरमन से बचने के लिए जारी गाइडलाइन्स की पालना भी सुनिश्च बनाने को कहा है इस मौके पर M.O. सुहिंता विरेंदर ठाकूर, परेवेक्षक उशा पठानिया, C.H.O. बंदना, C.H.O. अंतिमा, स्टाफ नर्स सरीता वो आशाकार्यकरता मौजूद रहे और आपके परिवार, आपके समास से जड़े हुए वीडियो सर्च कीजिए जीवन उत्सा न्यूज फेस्बूक पे और यूट्यूब पे